कुणा रहा है आज हम आपने किचन में रहे हैं आज लिए रहे भी जा वह ढाइन चाहिए Q2 सांच रहे हो हम चाहिए पाश्चाइए करवा को रहे हैं रिग यहां पेरा का या लिए जैसके रहे हुआ पैले आफेलाइन है तह例えば चिकन को कर लिए है ताकि जब हमे शहां पास्टो ग्रम चला जाए नहीं पास्तो ग्रम चिकन डटो जाली। 15 मिन पहले बीको करते हैं , जो पींसे यांजर पास्तो ग्रम चिकनारी मोंच प्राइस यूज लिए चालाइज भीद्यारी। तीन बड़े टमाटर, चोकान तुक्रों में कटे हुए, दही चाहिए हमें 250 ग्रम, दही को अच्छे से पेट ले ताकि इसमें कोई लंप सनव है, तीन बड़ी प्यास, फ्याइक यूवी, अब जब बिव्यानी कोर्मा बनाते हैं, तो इसमें फ्याइक यूवी प्यास बहु प्योट है निया कोई बिव्यानी मसाला ले सकते हैं, तेह प्यास बेलेगे हैं, जिसको की मैं इस तरह से बीच में कटकर लिया है, तीखा अपने हिसाब से कम साथा कर सकते हैं, खड़े मसालों में हमें चाहिए तेज-पत्ता, चावेती ले लेंगे, दू बड़ी लाइच तो हवी लाइची, दालचीनी, तीन से चाव लॉंग, तीन से चाव काली मिर्च, तो यह हमने खड़े मसाले देख लिए है, अब कावनिश के लिए और या बिर्यानी में डालने के लिए इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए हमने पुदिना ले लिया है, पुदिना पत्ति ले भाण भी अधनिया ले लें यह आख से लिए अब काया है, यह ल चाहिए हमें के देशी घी चाहिए हमें विवियानी के लिए यह सिर थाड़ तो यहां पर ऐःचीन प्रतर बाई देश करने वाली हूँ अदवक अवलसून की पेस्ट चाहिए हमें 1 तेबल स्पून नमक, शजये हो अंपने सवाधनु सावल खेंगा और आपके शड़की के साव से कुढ चाहिए तब चुछन करो सबस्कुन है यहां पर जसे शचिकन को कार शट्रप एक लिख है है किलिएप्ट बwork está 7 दिक हे पे questions यहां पर मैं इसमें डाल दूंगी अद्वक अवलसून की पेस्ट, साथी डालेंगे टमाटर, दही डाल देंगे इसमें, दही को अच्छे से पेट ले ताकि इसमें कोई लंस न रहे, अब हमने जो पाउडर मसाले लिये थे वो पाउडर मसाले और हरी मिर्च हमें यहां पर अब हम इसमें डाले हैं, सुल्ट लएडर कर देंगे, नमक मिर्च आप अपको इसाब से कम सादाी कर सकते हैं, साथी अब हम इसमें डालेंगे 5 сок ब्रास, दो काें हाटों से तो갈के इसमे डालें, पुदिन पत्रक्रीया से तोड़के डाल सकते हैं, और अगर चाहें दोने में same hasha dhania और हरी पी पेस्ट पना कर भी इसमें डाल सकते हैं अब हमें डालेंगे हमें गज़े लगे अब कुछाय तो अपने हातों के मदद से मिक्स कर सकते हैं ताकि इसमें अच्छी से मसाला लग जाएंगेक अगर आपके पास समय जादा है तो आप इसे जादा टाइम के लिए भी रख सकते है यह जितना जादा मैविनेट होगा उतना ही जादा खाने में टेस्टी लगेगा तो इसे एक गंटे के लिए लग देते हैं तो यह एक से देड़ घंटा हो चुका है अब हम जलते हैं इसे बात करते हैं तो तो प्याई जार तो इसमें एक बात्का जाना दिया है तो यह धे गाई ख़ो सकते हैं आदाम नेट पात मसाला अच्छे से भूंचुके हैं अब हम इसमें हमारा मैगनेटर चिकन डाल देंगे इसमें टाल दिया है इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे कर दियां और फिर मिक्स करने के पाद्याल से भूड़ कर यहीं तकी आच प। खूरिके भीनी आज पर 5-5 मिनयट तक पका लिए मावा च्यकीन अचिकन है अच्छे से जहाए तो देखिए दस से पंदों में ठोच चुके हैं पांड का ठकन अटा देंगे जैसे कि मैं आपको बताया था इसे बीच-बीच में चलाते रहेंगे तो इसे साफ से मैं इसे बीच-बीच में चला दिया था और यह हमारी जो अपनकर बिल्कुल तैया है चिकन अच्छे से टें तो मैं दूसरे वेसर में शिफ्ट कर देखिए यहां पर मैं एक जाड़े तले का बतन ले लिया है और इसमें मैं यहां पर चिकन अच्छी से पक चुकाता है इसमें मैं डाल दिया है अब यहां पर इस पर डाल रही हूँ नोर्मली हम जब राइस डालते है उसके उपर जब पा मैं उसे तवसर डाल देँगे तो यह पूर कलव द्ह़ाय देए है तो यह दिखिए यहां पर फूर कलव डाल दिया है इन्ट भुड़ी सी फ्राइड ओनिएं डाल देंगे जूदीना पत्ति राल देंगे घुदीना पत्ति को हातों से थोड़ा सा तोड़के डाल ठंञे जाँ में दाल तो यहां पर अभड़ रागदी करते हो हाथों इस तरह से इसे पहला प्राइस त्वा जाएंगे यहां निकाल दैल खाल एक पुदिनापति थैसी की ड़निश कर देंगे यहां पर अगर चाहे तो फूर कलर डाल सकते हैं या तो फिर अकनी की उपर जो आजाता है वो डाल सकते हैं मैंने यहां पर वो ऑईल निकाल लिया था यहां पर इसमें डाल रही हो अगर आपके पास जाड़े तले का बरतन नहीं है तो आप इसे नीचे पैन या तवा रख सकते हैं और फिर ये बरतन रख सकते हैं तो टोटल हमें ऐसे 10 मिट तक के पका लेना है उसके पास हमारी जो बिव्यादी है वह बनकर दियाब तो ये देखिए दरस मिट हो चुके हैं पैनका टकर नटा देंगे अब देख सकते हैं कि हमारी गर्मा कर थे बिव्यादी बनकर बिल्कुल तदीश में निकाल लिया है अम